आपको मालूम है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जाने के लिए चाहिए होता है एक स्पेसक्राफ्ट, जो कि बहुत सारे हैं, लेकिन बोइंग ने कहा मैं भी बनाऊंगा अपना एक स्पेसक्राफ्ट जो था C S T hundred starliner, जो कि एक टेस्ट फ्लाइट के दौरान ऑर्बिट तक पहुंच ही नहीं पाया, मतलब गलत ऑर्बिट पर पहुंच गया। जहां पर उसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जाना था वो वहां नहीं पहुंचा, किसी और ऑर्बिट में चला गया, जिसकी वजह से ये उनका मिशन फेल हो गया। हालांकि आने वाले वक्त में ये एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजने वाले थे, लेकिन शुक्र की बात यह कि इस टेस्ट फ्लाइट के अंदर कोई भी एस्ट्रोनॉट मौजूद नहीं था, वरना वो स्पेस में ही लटक जाता। ये कह रहे हैं कि ग्लिच हो गया हमारे साथ में, इंटरनल क्लॉक खराब हो गई, जहां पर एक गलत टाइम रजिस्टर कर लिया हमारे इस स्पेसक्राफ्ट ने और अलग ऑर्बिट में पहुंच गया। लेकिन इसी तरीके से अगर आपको मालूम हो बोइंग सेवन थ्री सेवन के साथ में भी कुछ ऐसी गड़बड़ी हो चुकी है, जो कि बहुत बार क्रैश हुआ, कई अलग अलग तरीके की फ्लाइट क्रैश हुई जिसमें करीबन तीन सौ छियालीस लोग अब तक मारे जा चुके हैं। तो बोइंग के साथ में जुड़ी हुई कई सारी बैड न्यूज़, जिसकी वजह से इनको शायद बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए कोई ऐसा स्पेसक्राफ्ट तैयार करने में जिसमें एस्ट्रोनॉट को भी बैठने में कॉन्फिडेंस रहे कि भाई ये मुझे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक पहुंचा देगा, क्योंकि ये तो बाद में कह देंगे कि भाई ये फ्लाइट कहीं भी जा सकती है, ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन गई तो ठीक, वरना ये समझ लेना ये स्वर्ग की तरफ चली गई। फिलहाल के लिए मेरा नाम है पारस शर्मा, आप देख रहे हो देखो इसको। आशा करता हूँ आज का दिन आपको बहुत अच्छा बीत रहा होगा। I am sure आप सभी को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है कि जब आपका छुट्टी का दिन होता है और आप चाहते हो कि मैं दस ग्यारह बजे तक सोऊं, लेकिन सुबह के साढ़े आठ बजे एक कॉल आती है और आपको लगता है पता नहीं किसकी कॉल आ गई, पता नहीं कौन सा दोस्त ने मुझे याद कर लिया, और वो सीधा कहता है कि हाँ जी सर लोन चाहिए आपको। ओ भाई, जो दिमाग खराब होता है ना इन कॉलों से, फ़ोन फेंकने का मन करता है, लेकिन फिर बाद में सोचते हैं कि यार अपना ही फ़ोन है, क्यों आप फेंकने की ज़रूरत है। लेकिन इसी तरीके की कॉलों को रोकने के लिए यू एस के अंदर एक नया लॉ पास हो गया है, जहां पर अगर इस तरीके की स्पैम कॉलें आती हैं तो वहां पर कॉलर को करीबन दस हज़ार यू एस डॉलर का जुर्माना, यानी कि सात लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है, जो कि फेडरल कम्युनिकेशन कमीशन ने पास किया है। अब काश इस तरीके का इंडिया के अंदर भी आया था ताकि हम भी चैन की नींद सो पाते और इन लोगों को भी डर लगता है जो नींदें ख़राब करते हैं और फिजूल में कहीं भी रैंडम नंबर पे कॉल करके पूछने लग जाते हैं, लोन चाहिए, लाइफ इंश्योरेंस चाहिए, वो चाहिए, ऐसी तैसी करा लो अपनी। एक बात पर तो आप सभी को विश्वास होगा कि एलियंस ज़रूर हैं हमारे इस पूरे ब्रह्मांड के अंदर, कहीं ना कहीं तो लाइफ मौजूद होगी किसी ना किसी प्लेनेट पे, ऐसा नासा का भी कहना है। वो कह रहे हैं कि आने वाले दस सालों के अंदर शायद हमको कुछ ऐसे सुराग मिल जाएं जिससे हम ये बता सकें कि उस प्लेनेट पर लाइफ मौजूद है। I am sure आपने कई साईफाई मूवीज़ में, जो कि फिक्शनल मूवीज़ होती हैं, जहाँ पर कुछ ऐसी फ्यूचरिस्टिक सिटीज़ दिखाई जाती है कि वहाँ पर कारें उड़ती हैं। कई गेमें भी आपने शायद ऐसी खेली होंगी जहाँ पर कारें वगैरह उड़ती हैं। तो इस तरीके की फ्यूचरिस्टिक सिटीज़ हमारे दिमाग में है कि शायद आने वाले समय में इस तरीके की सिटी हुआ करेंगी, जिसके लिए साउथ कोरिया की कंपनी Hyundai ने भी यही सोचा है और वो इस तरीके का कॉन्सेप्ट आने वाले सी ई एस यानी कि कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स शो में ज़रूर दिखाएगी, जो है the global stage of innovation, जहाँ पे नई नई इनोवेशंस को लेके कंपनीज आती हैं। तो इस तरीके की इनोवेशन वो भी दिखाने जा रहे हैं कि ये हमारा आगे का प्लान है, इस पर हम काम कर रहे हैं। साउथ कोरिया के अंदर क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कंपनी है जिसका नाम है अपबीट, जिनके करीबन उनचास मिलियंस ऑफ यू एस डॉलर की वर्थ के इथेरियम कॉइन किसी और अननोन वॉलेट में ट्रांसफर हो गए, जिसके बारे में कह रहे हैं हमको कुछ मालूम ही नहीं है कब हो गया, रात के बारह बजे पता नहीं क्या घपला हो गया और किसी अननोन वॉलेट में उनचास मिलियंस ऑफ यू एस डॉलर की वर्थ के इथेरियम कॉइन चले गए। लेकिन यूज़र्स को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, हमारे पास में इतना ज़्यादा पैसा है कि हम सबको रिफ़ंड कर देंगे उनके जो भी पैसे हैं, जितनी भी इनकी वैल्यू वगैरह थी। लेकिन जो भी क्रिप्टो करेंसी से जुड़े होंगे उनको मालूम होगा कि इनकी वैल्यू फ्लक्चुएट होती है, कभी बढ़ती है कभी घटती है, और क्या पता आने वाले कुछ सालों में इथेरियम की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और तब मालूम चले कि इस कंपनी ने वो सारे कॉइन अपने ही अननोन वॉलेट में डाल दिए थे, जिसके बाद में इन्होंने कहा यूज़र जाए तेल लेने, हम बेचेंगे इसे और ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे। अब इसी तरीके की एक और न्यूज़ आपको मालूम होगी कि क्वाड्रिगा नाम की एक कनाडा की क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कंपनी थी जिसके सी ई ओ की डेथ हो गई और वहां से करीबन एक सौ पैंतीस मिलियन यू एस डॉलर के जो भी कॉइन थे इस क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कंपनी के अंदर वो सारे फंस गए, क्योंकि की सिर्फ ओनर के पास थी और ओनर गया ऊपर, जिसके बाद में कई सारी कंस्पिरेसी थ्योरी आई थी कि भैया ये इस वजह से फेक डेथ कर रहा होगा कि इसको जो ये क्रिप्टो करेंसी के पैसे हैं वो सारे मिल जाएं, और क्योंकि इन्होंने तो बैंक करप्सी डिक्लेयर कर दी कि हमारे पास में एक रुपया भी नहीं किसी को भी देने के लिए। कब से कम से कम अपबीट ने ये तो कह दिया कि हमारे पास पैसे हैं देने के लिए यूज़र को, लेकिन इन्होंने तो साफ इनकार कर दिया, जिसके बाद में जो कंस्पिरेसी थ्योरी है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, वो कुछ इस तरीके की थी, पूरी डिटेल में मैंने आपको वहाँ पे बता रखा है। जैसा कि आप जानते हो, अगर आपको मोबाइल का रिप्लिका ढूंढना है तो आपको उसके लिए जाना पड़ेगा चाइना। चाइना की किसी भी वेबसाइट पे चले जाओ आपको उसका रिप्लिका मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको रिप्लिका कार्स देखनी है तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा रशिया, क्योंकि वहाँ पे आपको तरह तरह की रिप्लिका कार देखने को मिल जाती है, जिस तरीके से बैटमैन की रिप्लिका कार भी बनाई गई थी और बेच भी दी गई वहाँ पे। अब इसी तरीके से साइबर ट्रक पाया गया है वहाँ पे रोड पे चलता हुआ, जो कि एक रिप्लिका है, एक कॉम्पैक्ट वर्जन है साइबर ट्रक का, जो कि किसी ने अपनी गैसोलीन वाली मतलब एग्जॉस्ट वाली कार में लगा दिया, जिसमें से धुआं निकलता है। ये कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं है, ये इंजन तो वही होगा, पेट्रोल वाला या फिर डीजल वाला, लेकिन यहाँ पर इसको कुछ मॉडिफाई इस तरीके से कर दिया जैसे कि कोई साइबर ट्रक हो। बंदे ने कहा कि उसका जब आएगा आएगा, मेरा तो अभी आएगा। आपको मालूम है आने वाले पाँच सालों के अंदर अंदर आपको एप्पल की भी एक सैटेलाइट स्पेस में जाती हुई दिख जाएगी, जो कि उनके फ़ोनों से कनेक्ट होगी। मतलब कि वो मैप में, ट्रैकिंग में, कवरेज में और इसी के साथ साथ अगर फ़ोन चोरी भी हो जाता है तो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन बताने में बहुत ही हेल्प करेगी अपने यूज़र्स की। तो मतलब कि एप्पल की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा टाइट होएगी आने वाले पाँच सालों में। कोई चोरी भी कर लेगा तो उसके घर तक पहुँच के ये फ़ोन निकाले जा सकते हैं। तो बेसिकली ये जो डाटा है डायरेक्ट बीम करे करेगी अपने फ़ोन के अंदर, जिसकी वजह से एप्पल के फ़ोन काफ़ी ज़्यादा सिक्योर्ड होंगे। हालांकि अभी भी हैं, लेकिन और भी ज़्यादा सिक्योरिटी टाइट हो जाएगी, जिसकी वजह से थोड़े बहुत प्राइस भी स्पाइक होएंगे, मतलब प्राइस भी बढ़ेंगे, क्योंकि सैटेलाइट भेजने का खर्चा तुम्ही से तो लिया जाएगा। सो, फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर इतना ही था। अगर वीडियो आपको पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना। और इसी के साथ साथ मैं थोड़े लोगों को क्लियर कर देता हूँ। वो कहते हैं कि भाई तुमने ए आर एफ लिखना भूल गए, ये ए आर एफ वीडियो है ही नहीं मेरे दोस्त, क्योंकि ए आर एफ वीडियो जब आती है तो मैं वहाँ पर लिख देता हूँ ए आर एफ, और इसी के साथ साथ वीडियो में भी लिखा होता है उसका नंबर। बेसिकली ये वीडियो है इनोवेशंस की, टेक्नोलॉजी की। तो ए आर एफ में तो पुरानी चीज़ें भी बताई जाती है, लेकिन इसमें सिर्फ लेटेस्ट चीज़ें ही बताई जाती हैं। हालांकि इसका कोई नाम रखा नहीं है, कुछ नाम ही सजेस्ट कर दो। फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर इतना ही था, और इसी तरीके की और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, और सब्सक्राइब किया तो बेल का आइकन जरूर दबाना, वरना आपको मालूम नहीं चलेगा मैंने कोई वीडियो डाली भी है।